आपका प्रेम वैराग्य शुद्धा साधन कोई नहीं ठब सकता आठ जून आठ जून पुर्शोत्तम योग नवीन संस्क्रण इसने लिख दिया कि किसी के पास पुरानी किताब होगी तो यह नहीं मिलेगा यह नई नई वाली में से लिया है तो शीर्शक है आपका प्रेम वैराग्य शुद्धा साधन कोई नहीं ठख सकता अच्छा यह पंदर्वे अध्याय पे महराश्री के जो प्रवचन हुए सार्भी कंचन ने उनको लिखा और फिर यह प्रवचन कहीं और हुए थे और यह प्रवचन कहीं और हुए तो इसमें प्रशुत्तम योग के श्लोकों का महराश्री ने विष्थार में व्याख्या की है और व्याख्या तो अध्भूत है है पूरो की भी व्याख्या अध्भूती थी पर वो सुन के नहीं लिखा गया था पहले शोट एंड होता था तो शुदर्शंसिये चक्र बहुत सारा अपने गायरी में लिख लेते थे पिर उसी से फिर छप जाता था यह पूरा सुन के लिखा है और पुर्शुत्तम योग जो है पंद्रमा अध्या गीता का बहुत ही महत्तपून है क्योंकि गीता वैसे तो गीता शास्तर है पर इसको पंद्रमा अध्या को भी शास्त्र ही का है इतना महत्तपून है यह कि पूरे 應該 का सार इसमें 20 स्लोकों में भगवान ने देदिया है तो ये जो पाँच्वाश लोग आज इस पर व्याख्या करेंगे माराश्री तो इसमें कह रहे हैं कि जो मान मोह से रहित है निर्मान मोहा संग दोश को जीत चुके हैं जीत संग दोशा और आगे कह रहे हैं सदा अध्यात्म में इस्थित हैं अध्यात्म नित्या है विनिवृत्त कामा हैं और कामराओं से छूड़ चुके हैं पांच चीजें बताई ऐसी जो अमूड़ पुरुषें उस अव्य पद का अनमो करते हैं वो लोक जो हैं वो इस अव्य पद का अनमो करते हैं तो इस लोग में बता रहे हैं कि कौन उस अव्यपद को अव्यपद कारता है कि अपना जो सुरूप है उसी को यहाँ प्रमपद अव्यपद तो सुरूप क्या है वही जो ब्रह्म कहना चाहिए तो ब्रह्मात्मे के बोध को कौन प्राप्त करता है ये पांच चीजे जिसके ज निर्मानमोहाजितसंगदोशा अध्यात्मनित्याविनिवृत्तकामाहा द्वंद्वईविमुक्ताहा सुखदुख संग्येही गच्छंत्यमूढःाः पदमव्ययम्तत। जो मानमोह से रहित हैं संग्यदोश को जीच चुके हैं सदा अध्यात्मे इस्थित हैं कामनाओं से छूड़ चुके हैं सुख दुख आदि द्वंदों से रहित हैं वे अमूड़ पुरुस उस अव्यपत का अन्माव करते हैं अच्छा अब परमपुजय मारश्री अपनी व और अर्थात आत्मा नात्मा विवेक करने से मानमोह चूटता है संग्यदोश दूर हो जाये तब गुरु की शरण जाएंगे या भ्रामत भाव हैं गुरु की शरण जाने से संग्यदोश चूटेंगे कामनाएं मिढ़ जाएं तब भक्ति नहीं इस्वर की भक्ति करोगे तब कामनाएं दूर होंगे, तो तीन बातें हैं, एक में इश्वर को लिया है, एक में गुरू को लिया है, और एक में वेदान्त विचार को लिया है, तो मानमो में वेदान्त विचार को लिया है, कोई अगर कहें कि भाई, मानमो हमारा छूड़िया है, तब वेदान्त का वि होगा कि बोले संग्दोस दूर हो जाए फिर उसके बाद हम गुरू के शरण में जाएंगे बोले नहीं नहीं गल्ती मत करना यह भ्रांत भाव है क्या कि पहले संग दूर हो जाए फिर गुरु के पास जाएंगे तो फिर सही भाव क्या है गुरु की शन जाने से संग दूस चूटेंगे और तीसरा जो कि और भी मुश्किल है विनिवृत्त कामा हां तो कोई कहें कि कामनाय मेड़ी जाएं तब फिर हम भक्ति करेंगे बोले ये भी भ्रांत भाव है तो असलियत क्या है बोले इश्वर की भक्ति करोगे तब कामनाय दूर होंगी यानि अभी जो माजी आई थी तो ह हमने उनका उठागी पंदर्वा अध्याय आप करिये जो पंदर्वा अध्याय किया उनके साथ पर इसी श्लोक में ये जो बात सुषेश बताई है महाराश्री ने वहां हाला कि इस श्लोक पे काफी और और टिकाओं को देखा और ये महाराश्री वाला तो हमने कह दिया कि पुस्तक हाई है फिर बाद में ये लोग अपना करेंगे तीस पुस्तक है ले गए है पुर्शोतम योग की अपना सच्छं करते हैं नो तो इसलिए फिर हमने यहां इसमें टिकाओं के आधार पर ये बाद में उनके जाने के बाद अपने जो आठ तारिका छोटा हुआ था सखनगो में जाने से संग जित संग दोशना संग दोश चूटेगा संगदोश क्या है संग अधवाज यह संग दोश बढ़िया समझाया हुझ उथोने मस्धोन साथ ती जेसे प्रिय हमारा हमारे पास आया तो उससे राग हो गया अप्रिय आया उन्से तो इसको गएते हैं प्रिय अप्रिय के आने से जो रागद्विश जो हिरदे में आता है, जो कि मापुरुषों की चित में नहीं होता, तो जित-संग दोश को ही ब्रहमात्मे के बुद पराप्त होगा, जब तक हमारी रागद्वेश बने हुए हैं, अज़ा रागद्वेश में भी राग को और आत्मनिरिक्षन करने से पता चलेगा, आप लोगों के लिए नहीं, पर ये जो सन्यासी और इसमें फूल टाइम लगे हुए हैं, तो वो जो साधना कर रहे हैं, उसमें उनको देखना लगी राख हैं, तो संगद्वेश हैं, फॉल बड़ी जवरदस कसोटी उने उनोंने हैं, यह जित्प्रिय कि आने सरे ने से जो रागद्वेश नेज Самव हूएज समने जुन हैं, उसको भी उसने जीत लिए, उसने जीत लिया हैं, तो बोले किए हुए हैं, उसको बीड़ क शरण में जाने से संग दोस्ट चूटे गया। तो गूरु जो है वो रागदेश कैसे छुढा देते है। गूरु रागदेश इस परकार छुड़ादे कर गूरु से प्रेम हॉए जब प्रेम हो गया तो यह जो अपरिय जो था ता वो क्यों था जब तक द खो दूसरा भी रागद्वेश, दोनों, अब ये गुरु की शरण में जाने से संग दोश मिटेगा, इसमें महाराश्ची का कहिने का भाव यह है, कि गुरु के चरणों में जब प्रेम हो गया, अब ये जो संसार वाले बिलकुल फीके पड़े, उनके रागद्वेश का कोई मु द्वारा आठात्त मानमो चूटता है, पहले वेदान्त विचार में लगना पड़ेगा, तो लग गए, वेदान्त विचार में लगए है, मानमो चूट रहा है, कैसे चूट रहा है पहले, बड़ा, कह दें कि भई मोटू को यह से हटाओ, बहुत बुरा मान जाता है, अब देखते हैं कि मोटू रटेगा, कि यह रटेगा, पर मानमो नहीं रहा, कोई कि भई, गुरू की सेवा कर रहे है हम लोग, माराशी की जनन सितापदी हो रही है, तो उसमें अपना मान क्या रखना है, तो मान भी रटेगा, और मोव भी रटेगा, मोव कैसे रटेगा, भई अब तो पांचे दिन आफ कैसे देंगे, नहीं दे सकते हैं, पांचे दिन अपने अननद सितापदी में देंगे, तो भई, अपना घर का काम करेंगे कि यह कारे करेंगे, कोई मोव नहीं, अभी साहीन का हुआ, उस सब, आपने उसको जो जाना था कौन सी शादीवादी में तो आपने कही दिया भाई अभी तो नहीं आ सकते तो मौ खतम हो गया, वह मौ है, भाई अब तो कैसे भीकर के शादी में पहुंचना है, तो फिर एक दिन ऐसा यहां काई के लाल जुगो भाई, बहुत जाना ज़रूरी है, यह इसका मतलब मौ अभी बना हुआ है, पर आत्मा का विचार करेंगे, वेदान के विचार के द्वारा, तो यह मौ कैसे छुटेगा मान मौ तो मान मौ इस परकार छुटेगा कि आत्मा जो है, वह हमारा असली सुरूप, आत्मा जब असली शुरूप है, तो यह जो मौ बन रहे हैं, यह तो इस उपादी को लेकर बन रहे है तो उपादी को लेकर मौ बन रहा है, मान बन रहा है, और जो हमारा असली सुरूप जो है, वो बताएंगे वेदान्त कि वो तुम हो यह नहीं है, जिसके कारण तुम जो जो दुखी बने पड़े हो या बड़े, इसमें आधे म सकते क्या है? मौ पर रोनक आ जाति है, और मौ यह दो और जिवन मुक्त के यह जाता है? फै Myths का रहा है? जिवन मुक्त में झालूप रहा है, जिवन मुक्त कारा हैना, कुछ नहीं है, तो क्या है, होना आए तो आजाए नहीं आए तो नहीं आए, करना है तो करें नहीं करना है, करें को परिशान हो नहीं, आपने को लाल जी है, लाल जी, लाल जी और हमारा, यही तो है ना, यह जो है, यह स्थाई है, यह जो है, यह सब अस्थाई है, जितना है, तो यह जब वि श्री बतारे हैं कि कामनाएं तो कामनाएं मिडिया तब भक्ति नहीं इश्वर की भक्ति करोगे तब कामनाएं दूर होगी तो इश्वर की भक्ति करने से कामनाएं कैसे दूर होती है इश्वर की भक्ति करने से यह पता लगता है वो सर्वग्य है सर्वशक्तिमान है दयालू है तो उसकी जो महत्ता पता लगती है अपनी बुद्धी से फिर उसका उसके प्रती प्रेम होता है और प्रेम होने से वो जो कामना है थी ती कि वही आमको लगता था कि यह यह बहुत बड़े हैं तो काड दिखो वही का कितना नंक इनक तने कितने बड़े पद्वे हैं, यह हमारे जो है, बहुत काम के हैं, तो काड को सवाल के रखे रहो, जब उनको मिलोगे तो आपको पैशानेंगी, यहां के लोगों की यह है, और क्या है, तो इसलिए इस्ष्वर जो है, उसकी भक्ति जब करेंगे, तब यह सब काम नहीं हम लोग कि हमारा यह काम बना देंगे हु कर अव अब लोगों है, अभी भी आप लोग बता रहे जब तो हम लोग सोच रहे थे कि उसके पास कुछ पहुंच जा एं लोगोष्क नहीं हो रहा था, तो यह काम नहीं हो काम जो है, यह आप मैटया ते झात बढ़ितर है, यह हैं कुछ म आपना भेजावा नहीं पहुंच रहा है तो ये इस परकार ये कामनाई मिटने का महाराशी ने एक बता दिया तरीका अचा अब दो बच गए तो दो कौन-कौन से बचे एक अध्यात्मनित्या और दंदेल मुक्ता सुगदुख्य संग्यी तो आगे महाराशी बता रहे है बह उससे लोग त्याग ही त्याग ही बात करते हैं वे कोई आश्रे नहीं बतलाते इस परकार बिना आश्रे के त्याग नहीं होता ये बात इसलिए नहीं बनती कि बिना सहारे की त्याग करना बहुत ही कठिन है इसलिए अपने विवेक की सहारे मानमों का त्याग गुरू की सह पहरे संगदोस का त्याग ओर इश्वर के उपास्ना के सारे कामनाों पर विजय प्राप्त करों. ये तीन चीजें जो बताइ, उसमें, हां रहसी किया है, बोले कि, हां पहले में विVI का सारा, दूसरे में गुरुका सारा, और तीसरे में इश्वर का सारा. तो ये जो सहरा है सिर्फ त्यागी त्याग की बात करोगे पर बिना आश्रे के कैसे त्याग होगा ये इसमें रहस्य से बता दिया इतना करके जब इश्वर की ओर चलो तो मार्ग में ये फल मिला के सुख दुखे देने वाले दोंदों से चुट गए अब ये क्या कह रहे हैं कि ये जो तीन चीजें आई हैं जीवन में और हम इश्वर की ओर मतलब इश्वर की ओर तो चलना हमारा जारी है पर ये तीन चीजें प्लस हो गई ना पहले थी नहीं तो अब वो तीन चीजें प्लस होने के बाद जो अब यात्रा हो रही है इसकी विशेष्टा बताते हैं कि ये जो पांचवी बात है द्वंदेई विमुक्ता सुग दुख संगी गच्छन त्यमूडा पदम अब्यों पांचवी बात क्या है कि सुग दुख देने वाले द्वंदों से हम नहीं छूट पा रहे हैं पर जब जितसंग दोश हो गए और मानमो नहीं रहा और तीसरी बात क्या बताए कि कामना है नहीं रही तो यह जब तीन चीजें जीवन में आई और अब हम इश्वर क्यों बढ़ रहे हैं तो अब देखते हैं कि दुख सुख आते हैं पर वो दुख सुख जो है अब छूते नहीं हमको यानि उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है दुख आया ठीक है ठाकुर जी कुछ परिक्षा ले रहे हैं ठाकुर जी हमको और द्रड कर रहे हैं और हमको पक्का बना रहे हैं तो बिलकुल उसका अपना भाव ही बदल गया दुख को लेका पहले अपमान में सूस होता था बड़ा दिल जो है हना होई मुर्जा जाता था चेहरा अब कुछ नहीं अब जो है आनंद आता है अंदर यंदर ये ठाकुर जी बड़ी किरभा कर रहे हैं हमको पक्का बना रहे हैं बिगने से कापते क्यों है इकाता है माराशी का पलेंडर में सोती उसक्तियों जगाने के दिख आते हैं बिखनादे हैं तो पहले वह दुख हमको यह करते हैं अब माराशी कह रहे हैं कि मारग में जब चले ये तीन चीज़े लेकर तो मारग म ही और york मिल अब अध्यात्मनित्या को लेकर महाराश्री ने यहां विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् संसार की ओर हमारी विर्ति नह जाए, अध्यात्म को लेकरी, ठाकुर जी की चढ़ जा, तक तो चढ़ जा, यह चले, तो इससे क्या है, कि अब वो गच्छन के मूड़ा पदम अब गया भीताता, अब इसको माराशी आगे बताएं जो गटनाएं, जो परिस्तितियां संसारी लोगों को दुख देती हैं, वे विरक्त को प्रसंदता देती हैं, जिन बातों में संसारी पुरुष आनंद से फूल उठते हैं, विरक्त पुरुष उने निसार समझते हैं, संसारी पुरुष को कोई भोतिक प्राप्ती हो गई, धन की प्राप्ती हो गई, वे आनंद से फ तो आपस, आपसे कोई कहता है, साधूं के पास मज जाय करो, वे तुम्हे ठग लेंगे, तो ये बात तो ठीक है कि वह आपका धन बचाना चाहता है और आपका हितेशी है, इतनी बात तो पकी है, लोकिक दृष्टी से उसकी सला ठीक है, ये भी ठीक है, इतना भी महाराशी मा पर अब अध्यात्म की बात चल रही है ना, अध्यात्मनित्या है, तो अध्यात्मनित्या की दृष्टी से अगर इसकी व्याख्या करें, लेकिन उसने श्रदा के स्तान पर संधे उत्पन किया, इश्वर के स्तान पर धनका महत आपकी बुद्धी में बेठाया, तो ये जो यह दो बाते हैं, वो भले लोकिक दिष्टी से तो ठीक हो गया, उसने आपको सावदान कर दिया कि भई यह जड़ा थोड़ा सा खूंक-फूंक के चलने का मार गये, पर तूसरी दिष्टी से उसने आपको नुक्सान किया, क्या, कि श्रद्धा के स्थान पर संदे उत्पन कि आपकी तो पून श्रद्धा थी, और इदर उसने संदे उत्पन कर दिया, इसलिए परनित गया प्रसाद जी कहते थे कि यह कल्यूग में श्रद्धा का होना ही बहुत कठीन है, इसलिए किसी में भी श्रद्धा हो, हमको यह कोई अधिकार नहीं है, कि उसकी श्रद्धा को ह किसी में है, कोई बात नहीं है, उठा कुछी पर छोड़ दो, पर उसकी श्रद्धा को तोड़ दे का हमको अधिकार नहीं है, तो इसलिए कहरे हैं कि एक तो तुमने यह गल्ती कर दी, कि भाई ओ तो ठगेगा, यहना साधों के पास मज जाय करो, तो श्रद्धा के स्तान प इसकी व्यक्या होई गई, अच्छा, अब देखिए आगे, अब आगे महराश्री जो आज की प्रिष्ट का सीर्षक है, उसको ले रहे है, आपका प्रेम, आपका वेरागे, आपकी श्रद्धा, आपका साधन, चार चीज़े, प्रेम भक्ती में, वेरागे भक्ती में भी, श्रद्धा दोनों में, भक्ती ज्यान दोनों में, और साधन भक्ती ज्यान दोनों में, तो साधन, स्रद्धा, वेरागे और प्रेम, ये जो हमारे चित्त में, जैसे जैसे स्मार्ग में चलेंगे, तो आएंगी, अब प्रश्नी यह है कि वो हमारा धन, साधन के पास मत जाय करो वे तुमें ठग लेंगे तो चलो उसने धन को लेकर ठीक कहा आपका धन बचाना चाहता है आपका हितेशी है लोकिक दिश्टी से उसके सला ठीक है पर हमारा ध्यान इस पर जाना चाहिए कि भई हमारे प्रेम वेराग्य सद्धा और साधन बली था ना तो बली को उनको पूरा का पूरा ही तुमारा ले लेगा तो बली गुरु थे और शुकराचारी गुरु थे उनको पता लगया था यह विष्णू है तो इसलिए उनको सला दी पर बली जो था वो पक्का था उसको लगा कि अगर ठाकुर जी है अना और वो मांगने आया है और मैं उनक को मना करो तो इसके तो कोई जरूती नहीं है कि बोले क्या कर लेंगे हमारा क्या थख लेंगे बली ने का क्या थख लेंगे ना तो स्रद्धा थख सकते हैं ना प्रेम थख सकते हैं ना वेरागे थख सकते हैं ना साधन थख सकते हैं तो इसलिए महाराशी कह रहे हैं कि आपका प्रेम वेरा के स्वद्धा सादन कोई नहीं ठक सकता है, वो जो है ठाकुर जी बली का लोग और परलोग ले लेंगे, पिर कहेंगे त्विसरे पाउं के लिए हमको जगा बताओ, तो उसने देखें ठाकुर जी ने बुद्धी दी बोले हमारे अंकार को ले लीजिए, जिसकी प्रेम वेरा के स्वद्धा सादन कोई भी नहीं ठक सकता, यह आज के प्रिष्ट का मुख्य वाक्य है, यहां हमको जब पक्का यह रहे, कि इसको तो कोई ठगी नहीं सकता, वो व्यक्ति जो है इस मार्ग में चल सकता है, बिना किसी जीजक के, जो भगवान को पाना चाहता है, उसे धन में इतनी महतु बुद्धी क्यों हो, कि धन ठगे जाने के डर से वह ससंग से ही वंचित रहे, इस प्रकार की शंका वेरागे की कमी से होती है, तो इस बात को और सफष्ट कर दिया हमारा सुने, और अन्त में जब यह आया गच्छन के अमूधा पदम अव्ययम उसकी व्यक्या कर रहे हैं, एक ही अव्ययपद अर्थात परमार्थ तत्व, ईश्वर, जीव तथा जगत तीनों के रूप में प्रतीत होता है, हो रहा है, यानि वो जो अव्ययपद है, कल में बताय था, सच चित आनंद में, चित जो है, उसको देखी बिना रह नहीं जात है, कि एक ही अव्ययपद अर्थात परमार्थ तत्व है, ईश्वर बन गया, जीव बन गया, यह तो हो गया देखने वाले, और दीखने वाला जगत बन गया, तो तीनों के रूप में वो एक ही तत्व परतीत हो रहा है, तीन है नहीं, यह कही है, उस अव्ययपद को और हम लोग देखते हैं कैसे क्या शाम जी का बूड़ है,